इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से लिग गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्यो करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी। ट्राइक्रोसा प्लस टैबलेट रूमिटाइड आर्थराइटिस और एंकिलोजिंग स्पॉंडोलिटिस जैसी स्थितियों में दर्द से राहत देता है। सूजन को कम करता है और सूजन को कम करता है। यह मानस्पेशियों और पीठ दर्द, दात दर्द या कान और गले में दर्द से भी राहत देता है। यह शरीर में उन पदार्थों को कम करके काम करता है जो दर्द और सूजन का कारण बनते हैं। अधिक से अधिक लाब प्राप्त करने के लिए इसे बताए अनुसार लें। यह आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने और बहतर अधिक सक्रिय, जीवन की गुनवत्ता प्राप्त करने में मदद करेगा। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। इसे पूरा निगल लें। इसे चबाएं, कुछले या तोडे नहीं। ट्राइक्रोसा प्लस टैबलेट को भोजन के साथ लेना बहतर होता है। ट्राइक्रोसा प्लस टैबलेट चार दवाईयों का मिश्रण है। ट्रिपसिन, प्रिटोसाइड, ब्रोमिलेन और एसिकलोफिनाक। ट्रिपसिन और ब्रोमिलेन एंजाइम है। वे रक्त की आपूर्टी में व्रिधी करते हैं और शरीर को दर्द और सूजन से लड़ने वाले पदार्थों का उत्पादन करते हैं। ट्रिटोसाइड एक एंटि आउक्सिडेंट है जो शरीर को रसायनो यानि की फ्री रेडिकल्स से होने वाले नुकसान से बचाता है और सूजन को और कम करता है। एस्कलोफिना के एक नॉन स्टेरायल एंटी इंफ्लिमेटरी ड्रग यानि की एनिसे आईडी है जो मस्तिश्क में दर्द और सूजन यानि की लालिमा और सूजन पैदा करने वाले कुछ कैमिकल मेसेंजर यानि की प्रोस्टाग्लेंडीन को निकलने से रोकता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन on all नोटिफिकेशन प पर सेट करें धन्यवाद